नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. बहुत से स्टूडेंट्स ये कह रहे थे कि current affairs हमको चाहिए कंपाइलेशन में, कि 10 दिन के current affairs एक वीडियो में, 30 दिन के एक वीडियो में। तो ये अब मैं आपके लिए लेके आऊंगा। डेली current affairs कहीं नहीं जा रहे, तिवारी सर रोज सुबह सुबह आपके लिए 6 बजे डेली current affairs लेके आएंगे। जो ये पर्टिकुलर वीडियो है इसमें मैं कवर करूंगा इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स 1 अप्रैल से लेकर 10 अप्रैल 2021 के। ऐसी जो वीडियोस हैं ये आपको मिलेगी महीने में 3 बार। फिर एक कंप्लीट कंपाइलेशन 100 बेस्ट MCQ की वीडियो भी आपको मिल जाएगी महीने के अंत में। और क्या इस वीडियो के अंत में MCQ for all मिलेगा? तो इसका आंसर है जी हाँ, वीडियो के एंड में एक MCQ for all भी होगा। आपसे मैं क्वेश्चन पूछूंगा, जो भी इसका सर्वश्रेष्ठ आंसर देगा उसकी कमेंट को मैं पिन भी कर दूंगा। और इस वीडियो का PDF कहाँ पे मिलेगा आपको? जो डिस्क्रिप्शन सेक्शन है वीडियो का, वहाँ पे मिल जाएगा आपको PDF link. उसके अलावा मेरा टेलीग्राम चैनल भी है @Dhawan sir के नाम से, DHAWANSIR, Dhawan sir आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। करीब 1,99,000 98,000 के आसपास वहाँ पे लोगों ने ज्वाइन कर रखा है। तो वहाँ पे जो PDF है इसकी वो भी मैं शेयर कर दिया करूँगा रेगुलर बेसिस पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला सवाल आपसे यहाँ पर यह पूछ रहा है कि हाल ही में इंडिया ने नंबर 1 रैंक हासिल करी है मेडल टैली में in the ISSF world cup 2021। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि ISSF world cup 2021 ये कहाँ पर हुआ था, किस शहर ने इसको होस्ट किया था। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन। Now सही उत्तर मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। सही उत्तर यहाँ पे है option B, New Delhi is the right answer. जी हाँ, नई दिल्ली में हुआ है हाल ही में ISSF world cup. इसकी फुल फॉर्म क्या है? ये है international shooting sports federation world cup. जी हाँ, इस बार ये भारत में हुआ था 2021 में। और एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये भी जान लो कि इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे म्यूनिक जर्मनी में। म्यूनिक राजधानी नहीं है जर्मनी की, जर्मनी की कैपिटल है बर्लिन। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये वेबसाइट है ISSF की। ये यहाँ पर एक कुछ इमेजेस भी हैं फ्रॉम दिल्ली। इस तरीके से ये इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया। और इंडिया की देखो यहाँ पर कंप्लीट डोमिनेशन थी, वन साइडेड डोमिनेशन। आप अगर मेडल टैली में देखोगे इंडिया नंबर 1 पे, टोटल मेडल जीते यहाँ पर 30, गोल्ड जीते यहाँ पर 15, USA number 2 पे है। और फिर यहाँ पे आपको दिखेंगी बहुत सारी कंट्रीज। तो देखिए उम्मीद इससे बन गई है कि इस बार जो टोक्यो ओलंपिक्स होंगे 2021 में, यहाँ पर भी हमारे एथलीट्स गोल्ड मेडल जीत के आएंगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछ रहे हैं कि इनमें से किसको मिला है सरस्वती सम्मान 2020 हाल ही में। ये काफ़ी हद तक न्यूज़ में है, आपको बताना है यहाँ पर सही उत्तर क्या है। Saraswati Samman winner of 2020। Now सही उत्तर यहाँ पे है Option B is the right answer, Sharan Kumar Limbale. ये महाराष्ट्र से हैं और इनको ये अवार्ड दिया गया है इनकी 2018 में पब्लिश हुई नॉवल सनातन के लिए। नाउ क्या ये सरकारी पुरस्कार है? नहीं, ये सरकारी पुरस्कार नहीं है। ये जो पुरस्कार है ये इंस्टीट्यूट किया गया था के के बिरला फाउंडेशन द्वारा। आज के समय ये एक बहुत ही बड़ा अवार्ड माना जाता है भारत में in the field of literature. जो इनकी किताब है बाय the way सनातन, ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट किताब है जहाँ पर उन्होंने कवर किया है दलित स्ट्रगल को, कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को। और ऐसा नहीं है कि ये सम्मान सिर्फ मराठी लैंग्वेज की बुक्स को कवर करता है, ये सम्मान कवर करता है all the 22 languages of India listed in the schedule 8 of the constitution of India. तो 22 लैंग्वेजेस में से किसी भी लैंग्वेज में कोई भी ऑथर कोई भी किताब लिखता है, कोई पोएट्री लिखता है, उसके लिए इनको मिल सकता है ये सम्मान। तो काफ़ी हद तक ये न्यूज़ में था, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ये लो देखिए, क्या बोलूँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी भी एग्जाम में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने रिलीज करी है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में भारत की रैंक क्या है? यहाँ पे सिंपली आपको बताना है, ये यहाँ पे आपकी ऑप्शंस हैं और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, 140वीं रैंक है। 28 पायदान हम गिर गए हैं इस साल। काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस है यहाँ पे भारत की। अब देखो 140th rank, 200 countries या फिर 190 कंट्रीज़ में से भी नहीं है। इन्होंने रैंक ही किया था 156 कंट्रीज़ और उसमें से भारत की रैंक आई है 140th। हमारे कई जो नेबरिंग देश हैं, फॉर एग्जांपल नेपाल, नेपाल की रैंक है 106, बांग्लादेश की रैंक है 65, श्रीलंका की रैंक है 116, भूटान की रैंक है 130। ये सब देश हमसे आगे निकल गए। हम अभी के लिए यही कह सकते हैं यहाँ पे कम से कम पाकिस्तान से आगे हैं, मगर सीरियसली इस पर काफ़ी हमको काम करना चाहिए। Global gender gap report basically ये बताता है कि मेल फीमेल में कितना डिस्क्रिमिनेशन होता है, सोसाइटी क्या मेल फीमेल दोनों को इक्वल चांस देती है आगे ग्रो करने का। तो बहुत से एस्पेक्ट्स को कवर करता है ये जेंडर गैप रिपोर्ट। और पिछले साल हमारी रैंक थी यहाँ पर 112, अब गिर के हम पहुँच चुके हैं 140th पर। अच्छा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो ये पब्लिश करता है ये जेंडर गैप रिपोर्ट, इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? इसके हेडक्वार्टर्स हैं स्विट्जरलैंड में। और यहाँ पे आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है 140 आउट ऑफ 156 कंट्रीज। हाँ, ये भी जान लो कि इस रिपोर्ट को टॉप किसने किया, नंबर 1 देश यहाँ पे कौन सा है। नंबर 1 रैंक यहाँ पर मिली है आइसलैंड को, नंबर 2 पे है फिनलैंड, नंबर 3 पे है नॉर्वे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि हर साल 1 अप्रैल को ओडिशा सेलिब्रेट करता है अपना स्थापना दिवस। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि ओडिशा स्टेट कब बनाई गई थी। ये हैं यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। बहुत अच्छा सवाल है, काफ़ी बार एग्जाम में वेरियस फॉर्म्स में घुमा फिरा के पूछा भी गया है यहाँ पर, और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन Option B 1936 is the right answer. जी हाँ, ओडिशा एक बहुत पुरानी स्टेट है और ओडिशा 1 अप्रैल को सेलिब्रेट करता है हर साल उत्कल दिवस, या फिर आप कह सकते हैं इसको ओडिशा डे। और 1936 में ओडिशा को बनाया गया था लिंग्विस्टिक बेसिस पर। यह एक्चुअली भारत के इतिहास की पहली स्टेट है जिसको लैंग्वेज के बेसिस पर बनाया गया था। इससे पहले ओडिशा किसका पार्ट था? इससे पहले ओडिशा पार्ट था बिहार का। सोच कर देखिए उस टाइम बिहार का साइज कितना बड़ा था। और तब से लेकर अब तक आप अगर देखें तो ओडिशा में भी काफ़ी बदलाव आए हैं। 1948 तक ओडिशा की कैपिटल थी कटक, बाद में इसको चेंज कर दिया गया टू भुवनेश्वर। और ओडिशा का नाम भी एक टाइम पे ओडिशा हुआ करता था, हम लिखते थे ओडिशा, बाद में 9 नवंबर 2010 को ओडिशा बन गया ओडिशा। और इवन जो इनकी लैंग्वेज है इसका नाम भी चेंज किया गया, पहले इसको कहते थे ओरिया लैंग्वेज, अब हम कहते हैं ओडिया लैंग्वेज। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि which among the following has raised GDP growth projection. अब देखो क्या है कि फाइनेंशियल ईयर 2020-21 हाल ही में बीत गया, इसमें भारत की जो overall annual GDP growth rate थी ये गई यहाँ पर नेगेटिव में। अब इसके बाद क्वेश्चन यहाँ पर यह था कि फाइनेंशियल ईयर जो 21-22 आएगा, जो अभी चल रहा है इस वक्त, यहाँ पे भारत की ग्रोथ कितनी होगी। इसको लेकर पहले कुछ प्रोजेक्शंस हुई, कुछ अनुमान लगाया गया, मगर जिस तरीके से भारत राइज कर रहा है, इकोनॉमी राइज कर रही है, अब दुनिया भर में जो रेटिंग एजेंसीज हैं, उसके अलावा जो बैंक्स हैं, ये कह रहे हैं कि नहीं, अब भारत लग रहा है कि 2021-22 फाइनेंशियल ईयर में 10.1% भी ग्रो कर जाएगा। तो आपको यहाँ पर यह बताना है कि जो ये 10.1% की ग्रोथ का ये आंकड़ा है, जीडीपी ग्रोथ का आंकड़ा, ये इनमें से किसने हाल ही में बोला है कि भारत इतना ग्रो करेगा इस फाइनेंशियल ईयर में। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन WTO, विश्व व्यापार संगठन, World Bank, International Monetary Fund या फिर RBI, Reserve Bank of India. Now देखो सही उत्तर यहाँ पे है option B, World Bank. World Bank ने पहले कहा था कि हमारे हिसाब से भारत की जो ग्रोथ रेट है ये रहेगी इस फाइनेंशियल ईयर में सिर्फ 5.4%, मगर हाल ही में जो इनके सामने डेटा आया उसको देखकर अब ये कह रहे हैं कि हम रिवाइज करते हैं अपना एस्टिमेट, हम मान के चल रहे हैं कि बिल्कुल 10.1% तो भारत ग्रो कर ही लेगा इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में। तो जो ये प्रोजेक्शंस हैं ये काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछते भी हैं। World Bank by the way headquartered है वॉशिंगटन डीसी में, वॉशिंगटन डीसी है कैपिटल ऑफ यूएसए। और यहाँ पे आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल भी है, World Bank raises India GDP forecast to 10.1%। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सो ये क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि हाल ही में कौन बने हैं डायरेक्टर जनरल ऑफ ESIC। इसके बारे में आपने दर्जनों बार सुना होगा, ESIC मतलब एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। तो ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, एक बार अटेंड कर लो माइंड में। सही उत्तर यहाँ पे है option B, Mukhmeet Singh Bhatia is the right answer. Bhatia साहब 1990 के IAS officer है और झारखंड कैडर, और अब ये यहाँ पर संभालेंगे ESIC को। ना ESIC का मेन काम क्या होता है?
ESIC संभालती है एक फंड, फंड का नाम है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस। ये होती है एक self financing social security scheme, जिसमें जो एम्प्लॉय है जो यहाँ पे काम कर रहा है वो भी कुछ पैसे डालेगा, जो एम्प्लॉयर है जो मतलब बॉस है वही पैसे डालेगा यहाँ पर। और फिर कल को अगर मान लो कुछ अनहोनी हो गई, काम करते वक्त कोई मिसहैप हो गई या फिर कोई हेल्थ का इशू आ गया, तो उस वक्त जो ये पैसा है ये हेल्प करता है उस एम्प्लॉय की। तो आपसे एग्जाम में यही पूछ सकते हैं कि जो एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन है ये किस मंत्रालय के अंडर आती है, ये भी काफी बार एग्जाम में पूछ चुके हैं। तो सही उत्तर होगा यहाँ पर ministry of labour and employment के अंडर आती है ESIC। एक क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा कि इस मिनिस्ट्री में इस वक्त मिनिस्टर कौन है, नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करो। और यहाँ पे आप देख पाओगे the economic times का आर्टिकल है, Mukhmeet S Bhatia takes over as ESIC DG। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा अप्रैल में किस महान व्यक्ति की जयंती को इस वर्ष सार्वजनिक अवकाश घोषित किया गया है, मतलब कि पब्लिक हॉलिडे डिक्लेयर किया गया है हाल ही में एक महान हस्ती की बर्थ एनिवर्सरी को। आपको बताना ये महान हस्ती कौन है, ये यहाँ पे आपकी ऑप्शन है ना। आपको क्या लगता है सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ये टॉपिक काफी हद तक न्यूज में था, बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन है और सही उत्तर यहाँ पे है option B, doctor BR Ambedkar. और यहाँ पे आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल है अंबेडकर जयंती 2021। देखो अंबेडकर जयंती एक ऑफिशियल हॉलिडे है सिंस 2015। अभी इस बार 2021 में सरकार ने फिर से यहाँ पर नोटिफाई किया है कि ये होगी एक पब्लिक हॉलिडे और दुनिया भर में बहुत सी कंट्रीज भी इसको सेलिब्रेट करेगी। फॉर एग्जाम्पल कनाडा में इनकी एक स्टेट है ब्रिटिश कोलंबिया, तो जो गवर्नमेंट है ब्रिटिश कोलंबिया की, उन्होंने ये कहा है कि ये लोग भी सेलिब्रेट करेंगे अप्रैल 14 को as doctor Ambedkar equality day. तो इसलिए ये टॉपिक बहुत न्यूज़ में है, please make sure to remember this. किसी भी एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि इनमें से कौन सा राज्य बनेगा भारत का पहला जहाँ पे होंगे दो ग्रीन एनर्जी एफिशिएंट टाउन्स। ये टॉपिक काफ़ी न्यूज़ में था, आपको पता होना चाहिए यहाँ पर। और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी बिहार। जी हाँ, बिहार यहाँ पे काफ़ी हद तक तैयार है। दो यहाँ पे टाउन्स हैं, एक तो राजगीर और दूसरा बोधगया। यहाँ पे बात चल रही है कि 2023 तक एक unique hybrid renewable energy model ये लेके आएंगे, जिससे क्या है कि 24 आवर जो भी यहाँ पर पावर चाहिए लोगों को, ये आएगी फ्रॉम ग्रीन एनर्जी सोर्सेज, मतलब कि सोलर पावर, हाइड्रो पावर। और इसके लिए बहुत सारे प्रोजेक्ट्स भी आज के समय बन रहे हैं इन दोनों टाउन्स में। काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है, उम्मीद करते हैं कि सब कुछ यहाँ पर ठीक ठाक जाए और बिहार बिल्कुल लीड करे भारत को in terms of green renewable energy. So आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पर आपसे पूछ रहे हैं कि इनमें से किन्हें ऑनर किया गया है, सम्मानित किया गया है 51st Dada Saheb Phalke award से। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है option C Rajinikanth. This again is a very important question.
किसी भी एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप ये। दादा साहेब फाल्के अवार्ड इंडिया का हाईएस्ट अवार्ड है in the field of cinema. ये हर साल दिया जाता है at the National Film Awards ceremony. ये एक बेसिकली सेरेमनी है जो कंडक्ट करता है डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल। ये एक संगठन है जो आता है Ministry of Information and Broadcasting के अंडर। और दादा साहेब फाल्के को एक टाइटल भी मिला हुआ है, टाइटल है the father of Indian cinema. इनका जन्म हुआ था 30 अप्रैल 1870 को। नाउ इनको फादर ऑफ इंडियन सिनेमा क्यों कहते हैं? क्योंकि उन्होंने बनाई थी पहली feature Indian film Raja Harishchandra 1913 में, जो अपने आप में एक पाथ ब्रेकिंग फिल्म थी। तो इन्हीं के सम्मान में भारत सरकार ने 1969 में स्टार्ट किया दादा साहेब फाल्के अवार्ड। और जो फर्स्ट रिसिपिएंट थी इस अवार्ड की, ये थी देविका रानी जी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, काफी बार इनसे क्वेश्चन आ चुके हैं। और जो 51st Dada Saheb Phalke award है, ये दिया गया है लेजेंडरी एक्टर रजनीकांत को। सो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे ये पूछ रहा है कि Indo US joint special forces exercise Vajra Prahar 2021 ये हाल ही में किस राज्य में हुई है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। सही उत्तर क्या हो सकता है यहाँ पर? Now right answer यहाँ पे है option C, Himachal Pradesh is the right answer. ये टॉपिक काफी न्यूज में था। The 11th addition, 11वां addition हुआ है वज्र प्रहार का at the special forces training school located at Bakloh in Himachal Pradesh. और देखो वज्र प्रहार में फोकस होता है स्पेशल फोर्सेस की इंटरऑपरेबिलिटी पर कि कैसे मिलकर काम कर सकते हैं, एक दूसरे का जो काम करने का स्टाइल है समझ सकते हैं। इसके अलावा आर्मी का युद्ध अभ्यास अलग से होता है जिसका नाम है लिटरली युद्ध अभ्यास, India US military exercise named Yudh Abhyas. फिर अब हाल ही में एक ट्राई सर्विस एक्सरसाइज भी स्टार्ट हुई है जिसका नाम है टाइगर ट्रायम्फ, जहां पर नेवी, एयरफोर्स और आर्मी तीनों करती हैं पार्टिसिपेट। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, make sure to remember this. So आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि अप्रैल 2021 में ला पेरोस नाम की एक डिफेंस नेवल एक्सरसाइज हुई थी, नौसेना का युद्ध अभ्यास। आपको यहाँ पर यह बताना है कि यह युद्ध अभ्यास प्राइमरली किस कंट्री ने कंडक्ट किया था, किस कंट्री द्वारा यहाँ पे आयोजित किया गया था ला पेरोस, जो काफी हद तक न्यूज़ में भी था यहाँ पर। सही उत्तर ऑब्वियसली यहाँ पे है, मैंने इस पर वीडियो भी बनाई थी। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी फ्रांस। और भारत ने पहली बार 2021 में यहाँ पे पार्टिसिपेट किया है। भारत और फ्रांस के अलावा यहाँ पे पार्टिसिपेट किया है यूएस ने, जापान ने और ऑस्ट्रेलिया ने। तो आप कह सकते हैं क्वाड प्लस फ्रांस वाली टाइप की एक एक्सरसाइज थी ये। हालांकि जो इसका ऑफिशियल नाम है ये है ला पेरोस। नाउ यहाँ पे ये बात जान लो कि इसको कंफ्यूज मत कर लेना नेवल एक्सरसाइज वरुण से, ठीक है। इंडिया और फ्रांस की एक अलग से नेवी की ड्रिल भी होती है जिसको हम कहते हैं वरुण, ये बिल्कुल ही अलग है। और इस साल बताया जा रहा है कि हो सकता है कि यूएई भी यहाँ पर पार्टिसिपेट करेगा भारत और फ्रांस के साथ। खैर अभी के लिए याद रख लेना कि ला पेरूस यहाँ पे भारत ने भी पार्टिसिपेट किया है 2021 में। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि हाल ही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने साइन किया है एक loan agreement Japan Bank for International Cooperation के साथ, किस अमाउंट का? यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि कितने का लोन एग्रीमेंट साइन हुआ है एसबीआई और Japan Bank for International Cooperation के बीच में। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। और देखो सही उत्तर यहाँ पे है Option A $1 billion। अब आपको याद होगा ये सुना सुना क्वेश्चन लग रहा है, मैंने ये क्वेश्चन आपसे डिस्कस किया था पिछले साल भी। तो देखो आपकी यहाँ पे ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक है, क्योंकि पिछले साल भी SBI ने $1 बिलियन का लोन उठाया था फ्रॉम JBIC, और ये जो फंड है ये SBI use करेगा लोन प्रोवाइड करने के लिए उन जापानीज कार मैन्युफैक्चरर्स को जो काम कर रही है भारत में। यहाँ बेसिकली जापान कर क्या रहा है कि जो जापानी कंपनी आज के समय जो शिफ्ट कर रही है फ्रॉम चाइना, बाकी कंट्रीज से भारत में आ रही हैं, तो उनको फाइनेंसिंग चाहिए, उनको लोन चाहिए होता है स्टार्टिंग में, तो लोन उनको आराम से मिल पाए उसके लिए इन्होंने स्पेशल एक तरीके से लोन फंड बना दिया है, एक एग्रीमेंट कर लिया है SBI के साथ, जिसके अंडर SBI special provisions के अंडर लोन देगा जापानीज कार कंपनीज को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है for make in India perspective, India Japan cooperation, तो प्लीज़ इसको याद रखिएगा। और यहाँ पे आप देख पाओगे इस पर आर्टिकल है SBI inks $1 billion agreement. इससे टोटल जो फैसिलिटी है ये पहुंच चुकी है 2 बिलियन की, इंक्लूडिंग 1 बिलियन जो साइन हुआ था अक्टूबर 2020 में। सो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे ये ऑब्जर्व किया जाता है हर साल किस तारीख को। देखो जो डेज हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि वर्ल्ड ऑटिज्म डे हम ऑब्जर्व करते हैं कब। सही उत्तर यहाँ पे है option B, 2 April is the right answer. यहाँ पे आप देखोगे the UN has had a theme for the celebration of World Autism Awareness Day every year since 2012। और इस बार का जो यहाँ पर थीम है यह है inclusion in the work place, के वर्क प्लेस में कैसे उन लोगों को हम इंक्लूड कर सकते हैं जो ऑटिज्म से आज के समय सफ़र कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे इस पर लिखा हुआ है the UN states autism to be a life long neurological condition that manifest during early childhood irrespective of gender, race और सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस। और यहाँ पे आप देख पाओगे यूएन की वेबसाइट का कटआउट है, वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे 2 अप्रैल हर साल। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि हाल ही में यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने इन्फॉर्म किया है कि that the pace of the highways construction in the country has touched a dash record per day in financial year 2020-21। इस टॉपिक पर आपको याद होगा मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, करीब 4 लाख लोगों ने इस वीडियो को देखा भी था। क्वेश्चन यहाँ पर बेसिकली ये पूछ रहा है, देखो हर कंट्री ना एक स्पीड से रोड कंस्ट्रक्ट करती है कि पर डे कितने आपने किलोमीटर सड़क कंस्ट्रक्ट करी। अभी हाल ही में भारत ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है और भारत ने हर दिन कंस्ट्रक्ट करी है 37 किलोमीटर सड़कें। ये देखिए अपने आप में एक रिमार्केबल फीट है और इस दौरान कई वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने आप भी बन गए। फॉर एग्जाम्पल एक 25 किलोमीटर लंबी एक लेन की सड़क थी, ये कंस्ट्रक्ट कर दी गई विद इन 18 आवर्स। ये सब वर्ल्ड रिकॉर्ड हैं, रिमार्केबल अचीवमेंट। इंडिया देखिए बहुत ही तेज़ी से सड़कें यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कर रहा है। टारगेट अभी भी गडकरी जी ने ये रखा है कि eventually 40 kilometre per day construct करेंगे ये रोड। तो यहाँ पे आप देख पाओगे द हिंदू का भी आर्टिकल है, highways construction touches record 37 kilometres per day.
ऑलराइट, सो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि 2023 का मेंस बॉक्सिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप ये होस्ट करेगा कौन सा देश? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन। ये भी टॉपिक काफ़ी हद तक न्यूज़ में था रिसेंटली। Now सही उत्तर यहाँ पे है option C Uzbekistan. Central Asia देश है। अभी आपको मैप पे दिखा दूंगा एक बार उज्बेकिस्तान कहाँ पे है। वैसे भी ये कंट्री काफ़ी हद तक न्यूज़ में रहता है, मगर एग्जाम पर्सपेक्टिव के लिए यहाँ पर ये भी जान लो कि इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन, इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे स्विट्जरलैंड में और इसको फाउंड किया गया था 1946 में। सो यहाँ पे आप देख पाओगे ये एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे आपको दिखेगा उज्बेकिस्तान। ये एक लैंडलॉक देश है। यहाँ पे आपको दिखेगा इसके साथ में तुर्कमेनिस्तान है, यहाँ पे ऊपर कजाकिस्तान, यहाँ पे तजिकिस्तान और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है अफगानिस्तान और किर्गिस्तान के साथ भी ये शेयर करता है बॉर्डर। हाल ही में ये कंट्री न्यूज़ में इसलिए भी है क्योंकि ये चाहते हैं कि ये बनाएं एक ट्राइलैटरल ईरान और भारत के साथ मिलकर, जहाँ पे चाबहार पोर्ट का डायरेक्ट यूज़ कर पाए उज्बेकिस्तान। तो ये देश बहुत न्यूज़ में है फॉर वेरियस रीजंस, इसको याद रखिएगा। और राजधानी है इस देश की ताशकंद, यहाँ पे आप देख पाएंगे। और अभी 2021 में जो ये मेंस बॉक्सिंग वर्ल्ड कप है ये होस्ट करेगा सर्बिया, इसके बाद होस्ट करेगा इस वर्ल्ड कप को उज्बेकिस्तान। और यहाँ पर मैं ये भी मेंशन कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे यूपीएससी हो, एसएससी हो, बैंक हो, आप जा सकते हैं unacademy.com पे या फिर Unacademy की ऐप पर। सिंपली यहाँ पर क्लिक करो एग्जाम पे, for example SSC exam, get subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं। मगर जो यहाँ पर प्राइस लिखा है ये पे मत कर देना, यूज़ करो यहाँ पर कोड PD10 और आपको मिलेगा सीधा 10% discount. So use the code PD10 and you will get discount on your Unacademy subscription. So आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट ये बनाया जाएगा किस राज्य में? ये हैं यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी तेलंगाना में। ये टॉपिक हाल ही में बहुत न्यूज़ में है। ये होगा भारत का सबसे बड़ा floating solar power plant. Capacity होगी इसकी 100 मेगावाट। उम्मीद की जा रही है कि मई 2021 में इसको ओपन कर ही देंगे। और जो ये प्रोजेक्ट है ये कमीशन किया जाएगा NTPC द्वारा, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन, और कॉस्ट है इस पूरे प्रोजेक्ट की 423 करोड़ रुपीस। भारत का ओवरऑल ये पहला फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट नहीं है, भारत का सबसे पहला floating solar power plant install किया गया था कोलकाता में इन 2014। तो याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, India's biggest floating solar power plant. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पर आपसे पूछ रहे हैं कि हाल ही में भारतीय रेलवे का वो कौन सा जोन है जो बन चुका है फुल्ली इलेक्ट्रीफाइड, कंप्लीटली इलेक्ट्रीफाइड ये हो चुका है, ये आपसे पूछ रहे हैं यहाँ पर। और सही उत्तर यहाँ पे है option B West Central Railway. यहाँ पर आप देखोगे इस पे आर्टिकल है फास्टर ट्रेन्स, इससे ओवरऑल फायदा क्या होगा, ट्रेन्स की स्पीड बढ़ेगी, ट्रैवल टाइम काफी हद तक कम होगा। वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे जो है ये बन चुका है first fully electrified railway zone of India. So आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि वर्ल्ड हेल्थ डे ये सेलिब्रेट किया जाता है हर साल 7 अप्रैल को। What is the theme for World Health Day 2021? Theme आपसे पूछ रहे हैं। देखो थीम काफी बार चाहे एसएससी का एग्जाम हो, यूपीएससी का एग्जाम हो, इसमें पूछा जाता है। सो यहाँ पे है आपकी ऑप्शंस। एक बार इसको वीडियो पॉज करके पढ़ लो कि यहाँ पे थीम क्या हो सकता है। नाउ सही आंसर मैं आपको दे रहा हूँ यहाँ पर, सही आंसर यहाँ पे है option B, building a fairer healthier world for everyone, ये है इसका थीम। और जो ये वर्ल्ड हेल्थ डे है सबसे पहले सेलिब्रेट किया गया था 1948 को। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि हाल ही में इंडियन रेलवेज ने कंप्लीट किया है arc of the world's highest railway bridge on which river. ये तो देखिए बहुत न्यूज़ में है, सबको पता है यहाँ पे इसका सही आंसर। अगर आपको नहीं पता तो करंट अफेयर्स में आपको काफी अभी तरक्की करनी बाकी है, क्योंकि यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन डी, जो चिनाब रिवर है इसका आर्क कंप्लीट हो चुका है। देखो ये होगा दुनिया का हाईएस्ट रेलवे ब्रिज। अभी ब्रिज पूरा कंप्लीट नहीं हुआ, ब्रिज को पूरा अभी पूरा होने में कुछ साल अभी और लगेंगे। बस इसका जो ये आर्क है, जो आप कह सकते हैं बहुत ही इसका एक मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट था, ये कंप्लीट हो चुका है। और ये जो ब्रिज है ये बनाया जा रहा है at a cost of 28,000 crore rupees. और वैसे टू बी ऑनेस्ट ये ब्रिज न्यूज़ में बहुत रहता है, तो इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आने के चांसेस कम है, मगर फिर भी इसको याद रख लेना। चिनाब ब्रिज का जो आर्क है ये हाल ही में कंप्लीट किया गया था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हर साल नेशनल मैरीटाइम डे सेलिब्रेट किया जाता है 5 अप्रैल को भारत में। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि पहला नेशनल मैरीटाइम डे सेलिब्रेट किया गया था किस साल में। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, 1964 में सेलिब्रेट किया गया था पहला नेशनल मैरीटाइम डे। और इस साल इंडिया ने सेलिब्रेट किया है अपना 58th edition of the national maritime day. इसमें देखो मेन फोकस होता है कि जो हमारी मैरीटाइम इंडस्ट्री है, आप कह लीजिए इसमें फिशिंग भी होती है, ट्रेडिंग भी होती है, कार्गो जो मूव करते हैं, सब पे फोकस किया जाता है। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है हमारी इकोनॉमी का। सो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि इंडिया के पास है highest number of real time online transactions 2020 में। इस टॉपिक पर भी मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाई है। देखो आप अगर ओवरऑल वर्ल्ड अफेयर्स को प्रॉपरली फॉलो करोगे ना, ऑलमोस्ट सारे करंट अफेयर्स कॉम्प्रहेंसिवली आपके कवर हो जाएंगे। डेली करंट अफेयर्स आपकी आती है हरीश तिवारी सर की, मैं जो अपनी वीडियोस लेके आता हूँ they are very important as well. उसमें मैं बहुत तरीके से आपको समझाता हूँ। वहाँ पे जो वो वीडियो आप अगर देख लोगे तो सारी उम्र जो ये पॉइंट है आप भूलोगे नहीं। और फिर अब जो ये वीडियोस आपको मिलेगी हर 10 दिन में, महीने में वीडियो मिलेगी, उससे प्रॉपर आपका जेन्युइन रिविजन हो जाएगा। तो ये जो टॉपिक है इस पर भी मैंने वीडियो बनाई थी कि overall real time digital transactions में इंडिया ने यूएस चाइना को भी बीट कर दिया है। तो सिंपली यहाँ पे मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि सेकंड नंबर पे कौन सा देश था। अगर इंडिया आज के समय रियल टाइम डिजिटल ट्रांजैक्शंस में नंबर 1 है तो सेकंड स्पॉट पे कौन है? तो सेकंड स्पॉट पे यहाँ पे है ऑप्शन डी, चाइना। जी हाँ, चाइना भी यहाँ पे सेकंड स्पॉट पे है। और थर्ड स्पॉट पे यहाँ पे था साउथ कोरिया। और ये कौन सा इंडेक्स था जिसमें यहाँ पे रैंक किया गया इंडिया को नंबर 1? ये देखो एक रिपोर्ट थी, रिपोर्ट का नाम था prime time for real time. इसको रिलीज किया था ACI world wide और ग्लोबल डेटा ने। इस टॉपिक पर एक डेडिकेटेड वीडियो भी है, आप सर्च करोगे digital payments India world affairs YouTube पे आपको वीडियो आराम से मिल जाएगी। वो वीडियो देख लेना, उसमें मैंने आपको प्रॉपर्ली समझाया है यहाँ पर कि ये हम कैसे अचीव कर पाए।
और यहाँ पे आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल भी है, इंडिया पिप्स मतलब कि पीछे छोड़ दिया है चाइना, यूएस को और बाकी देशों को in 2020, leads in global tally with many transactions. So आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं the world in 2030, ये एक पब्लिक सर्वे रिपोर्ट है, बहुत न्यूज़ में आज के समय। आपको बताना है कि ये रिपोर्ट किसने पब्लिश करी है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन। Now सही आंसर यहाँ पे क्या हो सकता है? सही आंसर यहाँ पे है option B, UNESCO is the right answer. UNESCO है the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. इस रिपोर्ट में इन्होंने बहुत सी बातों को कवर किया है कि भविष्य में climate change, violence, loss of biodiversity, discrimination, inequality, पानी की कमी, खाने की कमी, ये कई इंपॉर्टेंट चैलेंजेस हैं जो दुनिया फेस करेगी और कैसे इन चैलेंजेस से दुनिया निपट सकती है, इस पर बातचीत करी गई है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है ये। और यूनेस्को के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? ये आपको मिलेंगे फ्रांस में। यूनेस्को को फॉर्म किया गया था 1945 में। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आपसे यहाँ पे ये पूछ रहे हैं कि इंटरनेशनल माइन अवेयरनेस डे ये ऑब्जर्व किया जाता है एनुअली किस डेट को? माइन अवेयरनेस डे। ये माइन जो है इसके यहाँ पे हम बात कर रहे हैं लैंड माइन की। आपको पता होगा लैंड माइन आज भी दुनिया के बहुत सारे इलाकों में बिछी हुई है। अब क्या होता है, कहीं पर अगर मान लो बहुत ही बड़े स्केल पर वॉर हो गई तो एक साइड क्या करती है कि कई किलोमीटर दूर दूर ना वो वहाँ पे बिछा देंगे लैंड माइन कि कल को कोई भी आदमी वहाँ पे पैर रखे इमीडिएटली एक एक्सप्लोजन हो जाए। तो दुनिया के कई इलाके हैं आज के समय, मिडल ईस्ट में आप कह लीजिए, इवन साउथ अमेरिका में, वहाँ पर अभी भी आपको लैंड माइंस मिलेगी। तो लैंड माइंस की अवेयरनेस के लिए होता है इंटरनेशनल लैंड माइंस डे। तो जो लैंड माइंस है इनकी अवेयरनेस के लिए होता है इंटरनेशनल माइन अवेयरनेस डे। और यहाँ पे आप देख पाओगे यूएन की वेबसाइट है, ये ऑब्जर्व किया जाता है हर साल 4 अप्रैल को। तो सी हो गया यहाँ पे हमारा राइट आंसर। और यहाँ पे आप देख पाओगे एक कोट भी है बाय एंटोनियो गुतरेस। ये यहाँ पर कह रहे हैं कि today on the International Day of Mine Awareness and Assistance in Mine Action we reflect on how far we have come in raising awareness of the dangers, जो खतरे हैं जो पोज करती है लैंड माइंस, और हम रिकमिट करते हैं अपने टारगेट को कि एक दिन के पूरी दुनिया को बना देंगे लैंड माइन फ्री। और इसके लिए बाय the way UN की एक सर्विस भी है, इसको ये कहते हैं उनमास। फुल फॉर्म इसकी है United Nations Mine Action Service. ये फॉर्म करी गई थी 1997 में। इनका काम ये है दुनिया भर में जाके बताती हैं कि लैंड माइन जहाँ पर भी है उसको रिमूव हम कैसे कर सकते हैं, लोगों को हम सेव कैसे कर सकते हैं। तो इस बार जो ये लैंड माइन अवेयरनेस डे, इसका एक थीम भी है परसवेरेंस, पार्टनरशिप एंड प्रोग्रेस। बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, please make sure to remember this. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्शियंस ये ऑब्जर्व किया जाता है 5 अप्रैल को हर साल। किस साल इसको सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया था? सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, पता है आप बता दोगे, नहीं पता तो मोस्ट प्रॉब्ली आप या तो स्किप करोगे या फिर इसको गलत कर दोगे। देखिए सही आंसर यहाँ पे है ऑप्शन डी। इसलिए ये टॉपिक काफ़ी तक इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि बिल्कुल रिसेंटली इसको आप कह सकते हैं बनाया गया, शुरू किया गया था, और अब 2021 में इसका जो सेकेंड एडिशन है ये हम कर रहे हैं सेलिब्रेट। याद रखिएगा 5th of April international day of conscience. Message यही होता है कि पीस, लव, हार्मनी, एकता, इसको प्रमोट करते हैं। ये एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफी हद तक ये इंपॉर्टेंट है। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न देखो सिरा सिरा आपसे ये पूछ रहा है कि recently which among the following ministry has released the report titled women and men in India 2020। ये सरकारी रिपोर्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें इन्होंने बताया स्टैटिस्टिक्स के जेंडर इक्वालिटी भारत में कितनी है, महिलाओं का यहाँ पे इकोनॉमिक हाल क्या है, जो मेल है इनका हाल यहाँ पर क्या है, कहाँ पर डिस्पैरिटी है, कहाँ पे इंप्रूवमेंट की गुंजाइश है, बहुत सी चीज़ें डिस्कस करी गई है women and men in India 2020 report में। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि ये रिपोर्ट किस मंत्रालय ने रिलीज़ करी है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन। सही आंसर यहाँ पे क्या हो सकता है? सही आंसर यहाँ पे है option C, ministry of statistics programme implementation. यहाँ पे आज के समय जो मिनिस्टर हैं ये है Rao Inderjit Singh, minister of state है विद इंडिपेंडेंट चार्ज। और ये रिपोर्ट एक्चुअली ये मंत्रालय पब्लिश कर रहा है सिंस 1995। बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है ये, make sure to remember this. यहाँ पे आप देख पाओगे ये एक कटआउट है of the website ministry of statistics and programme implementation women and men in India 2020। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है which of the following country has registered world's first COVID-19 vaccine for animals. जानवरों के लिए दुनिया की सबसे पहली कोविड-19 वैक्सीन किसने हाल ही में रजिस्टर कराई है, किस देश ने रजिस्टर कराई है? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है option D, Russia is the right answer. Russia ने हाल ही में बनाई है दुनिया की पहली vaccine for animals. Russia already human beings के लिए 3 वैक्सीन बना चुका है। एक तो स्पुतनिक है, स्पुतनिक वैक्सीन, उसके अलावा इमरजेंसी अप्रूवल ये दे चुके हैं कोवीवैक को, ये भी रशियन है, और एपीवैक कोरोना को। और जो ये जानवरों की वैक्सीन है इसका नाम है कार्नीवैक कोव, ठीक है, याद रखिएगा कार्नीवैक कोव। ये भी आपसे पूछ सकते हैं घुमा के कि कार्नीवैक कोव ये किस कंट्री ने बनाई है, तो इसका आंसर होगा रूस। तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि recently international day of sports for development and peace ये ऑब्जर्व किया गया था किस दिन को? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन क्या हो सकता है यहाँ पे? देखिए सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी, 6 अप्रैल को। 6 अप्रैल को यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया था international day of sport for development and peace. ये एक यूएन स्पॉन्सर्ड डे है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देखोगे यूएन की वेबसाइट पे लिखा हुआ है international day of sport for development and peace 6 April. Exam में आने के चांसेस हमेशा बने रहेंगे क्योंकि जब कोई भी डे हो जिसका एक लिंक हो विद यूनाइटेड नेशंस तो ये अपने आप बन जाता है वेरी इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपसे ये पूछ रहा है, among the following has recently released the World Economic Outlook titled Managing Divergent Recovery. इनमें से किसने जो मैनेजिंग डाइवर्जेंट रिकवरीज है ये रिलीज करी है? ये अपने आप में दुनिया का एक आप कह सकते हैं एक टाइप की रिपोर्ट है ये।
तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन क्या हो सकता है, वर्ल्ड बैंक, यूनेस्को नहीं। सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी IMF। IMF ने यहाँ पर रिलीज करी है ये, और इसमें ये लोग ये भी कह रहे हैं कि इंडिया की जो ग्रोथ होगी इस फाइनेंशियल ईयर में ये होने वाली है 12.5%। ये बहुत ही इंप्रेसिव है। वर्ल्ड बैंक कहता है कि जी हम ग्रो करेंगे 10.1% पे, IMF कहता है नहीं ये तो ग्रो करने वाले हैं 12.5% पे। देखते हैं कौन यहाँ पर सही होता है, वर्ल्ड बैंक या फिर IMF। Exam perspective से बस ये जान लेना कि IMF के हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे US की राजधानी वाशिंगटन DC में। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये है इनकी रिपोर्ट, ये लिखा है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और ये है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि कौन सा वो ब्रिक्स देश है। ब्रिक्स आपको पता होगा 5 कंट्रीज का ग्रुप है, B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China, S for South Africa. यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि हाल ही में इनमें से किस देश ने होस्ट की है पहली मीटिंग ब्रिक्स फाइनेंस मिनिस्टर्स की और सेंट्रल बैंक हेड्स की। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन डी भारत। जी हाँ, भारत बना है पहला देश, पहला ब्रिक्स देश जिसने होस्ट करी है ये मीटिंग। इंडिया की तरफ से ऑफकोर्स RBI के जो गवर्नर हैं शशिकांता दास साहब और जो हमारी वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन जी, ये यहाँ पर पार्टिसिपेट करने के लिए गई थी। और यहाँ पे आप देख पाओगे इस पर आर्टिकल है India host summit of BRICS finance minister central bank heads virtually. Since pandemic है तो कोई इंडिया में आया नहीं, जो ये मीटिंग है ये वर्चुअली हुई थी थ्रू इंटरनेट, मगर फिर भी बाय डिफॉल्ट होस्ट यहाँ पे हम मानेंगे भारत को। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि स्पाइसेस बोर्ड ऑफ इंडिया और यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम UNDP, इन्होंने हाल ही में साइन किया है एक MOU। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि स्पाइसेस बोर्ड ऑफ इंडिया जो आजकल न्यूज़ में है ये किस मंत्रालय के अंडर आता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन B, ministry of commerce and industry के अंडर आता है स्पाइसेस बोर्ड ऑफ इंडिया। और इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था 1987 में under the spices board act of 1986। इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे कोची केरला में। वेराज जो UNDP है, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे न्यूयॉर्क USA में। और जो एग्रीमेंट अभी हाल ही में हुआ है इसमें ये लोग फोकस करेंगे ब्लॉकचेन पावर्ड ट्रेसेबिलिटी इंटरफेस पर, जिससे इंडियन स्पाइसेस कहाँ पे एक्सपोर्ट होती है, कहाँ पे ग्रो हो रही है, इनकी क्वालिटी क्या है, इसकी प्रॉपर तरीके से अकाउंटेबिलिटी हो पाए। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, इसको याद रख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि फॉर्ब्स ने हाल ही में रिलीज किया गया है कौन सा edition annual world's billionaires list का। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है option D is the right answer. 35th जो एडिशन है इन्होंने यहाँ पर होस्ट किया है। और इसमें यह बताया गया है कि ओवरऑल कंट्रीज की लिस्ट में इंडिया में थर्ड हाईएस्ट नंबर है बिलियनियर्स के।
नंबर 1 और नंबर 2 पे है यूएसए और चाइना। और यहाँ पे आप देख पाएंगे द हिंदू का आर्टिकल है, India has world's third highest number of billionaires says Forbes report. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि रिसेंटली अप्रैल 7, 2021 को किन्हें अपॉइंट किया गया है as the new chairman of the Airports Authority of India. तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, संजीव कुमार जी को अपॉइंट किया गया है as the new chairman of the Airports Authority of India. ये एक आईएएस ऑफिसर हैं of 1993 batch from Maharashtra cadre. So आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि किसने रिप्रेजेंट किया था भारत को in the consultation meeting of education minister of E9 countries. जी हाँ, हाल ही में जो एजुकेशन मिनिस्टर्स हैं E9 countries की, इनकी एक मीटिंग हुई थी, वहाँ पे इंडिया को किसने रिप्रेजेंट किया था? तो सही आंसर यहाँ पे है ऑप्शन बी, संजय धोत्रे जी ने। नाउ संजय जी कौन है यहाँ पर? ये है minister of state for education. और E9 countries कौन सी होती हैं? E9 countries में ये सब देश आपको मिलेंगे, Bangladesh, Egypt, Mexico, Brazil, India, Nigeria, China, Indonesia और पाकिस्तान। और जो ये E9 group है ये लॉन्च किया गया था 1993 में। ये लोग फोकस करते हैं ऑन एजुकेशन, प्राइमरली एजुकेशन ही यहाँ पे मेन डिस्कस किया जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि हाल ही में किसे अपॉइंट किया गया है as the chairman and managing director of Small Industries Development Bank of India SIDBI। तो सही उत्तर है यहाँ पे ऑप्शन सी, एस रमनन साहब को अपॉइंट किया गया है as the chairman and managing director of Small Industries Development Bank of India. ये 3 साल के लिए ये जो पोजीशन है ये संभालेंगे। और यहाँ पे आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल भी है, अपॉइंटमेंट्स इंपॉर्टेंट होती है, आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो इसको भी आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि फीफा ने हाल ही में किस एशियाई देश की जो फुटबॉल फेडरेशन है इसको कर दिया है सस्पेंड। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। Now सही उत्तर यहाँ पे है option D, Pakistan. Here is the right answer. जो पाकिस्तान की फुटबॉल फेडरेशन है, पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन, यहाँ पे देखो इनफाइटिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। हाल ही में टेक ओवर भी हो गया था यहाँ पर, कई लोगों ने गलत तरीके से जो पोजीशन है ये संभाली थी। फीफा ने यहाँ पर यह कहा कि कंप्लीट केओस है यहाँ पे, हॉस्टाइल टेक ओवर हुआ है कई लोगों का, तो ये कहकर फीफा ने पाकिस्तान को रिमूव कर दिया है, सस्पेंड कर दिया अभी के लिए। और पाकिस्तान के साथ एक और देश है, अफ्रीकी देश चैड, उसको भी हाल ही में किया है फीफा ने सस्पेंड। और फीफा के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है? फीफा के हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे स्विट्जरलैंड में। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे ये पूछ रहा है कि रिसेंटली जस्टिस वेंकट रमन को अपॉइंट किया गया है as the dash chief justice of India. ये कौन से चीफ जस्टिस है इंडिया के? तो यहाँ पे सही आंसर है 48th। He is the 48th chief justice of the Republic of India. यहाँ पे आप देख पाओगे Justice VN Raman to be sworn in as the new chief justice of India on 24 April. तो इनको अभी अपॉइंट कर दिया गया है। इनकी जो स्वेरिंग इन सेरेमनी है ये होगी 24 अप्रैल को और ये सर्व करेंगे as India chief justice till August 26, 2022।
सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि Central Reserve Police Force Valour Day ये ऑब्जर्व किया जाता है हर साल किस तारीख को? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी, 9 अप्रैल को हम सेलिब्रेट करते हैं CRPF valour day. और इस बार 2021 में हम यहाँ पे मार्क कर रहे हैं 59th valour day of the CRPF। Motto क्या है CRPF का? Service and loyalty. और यहाँ पे आप देख पाओगे PM Modi ने भी सल्यूट किया है करेज को of CRPF on the valour day. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि which among the following has recently announced that the debt to GDP ratio of India increased from 74% to 90% in COVID crisis and this is to increase to 99% in 2021। यहाँ पे देखो ये कह रहे हैं कि हाल ही में इनमें से किसने कहा है कि डेट टू जीडीपी रेशियो, कितना कर्ज आपने ओढ़ रखा है अपनी जीडीपी के साइज के हिसाब से, जो ये रेशियो है ऑलरेडी बढ़ चुका है और भविष्य में ये 90% से भी बढ़कर 99% हो जाएगा। हाल ही में ये बात किसने कही है? तो सही उत्तर यहाँ पे है option A, International Monetary Fund ने यहाँ पर यह कहा है कि भारत का जीडीपी रेशियो बहुत ही जल्द हो जाएगा 99% ऑफ their total GDP. इन्होंने यहाँ पे वार्निंग भी दी है कि भारत बहुत ज़्यादा कर्ज उठा रहा है, डेट यहाँ पे ये लोग बहुत ज़्यादा रेज कर रहे हैं, तो इनको कहीं ना कहीं कंट्रोल भी करना होगा। अगर कल को कोई इकोनॉमिक मिसमैनेजमेंट हो गई तो प्रॉब्लम्स भी यहाँ पे आ सकती हैं। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि artificial intelligence driven research portal SUPACE SUPACE ये हाल ही में लॉन्च किया गया है, किसके द्वारा, किसने लॉन्च किया है SUPACE को? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन। एक बार इसको जेन्युइनली वीडियो पॉज करके अटेंड कर लो, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। नाउ सही उत्तर मैं आपको बता रहा हूँ, सही उत्तर यहाँ पे है the Chief Justice of India. पहली बात तो जान लो ये जो सुपेस है ये है क्या है, फुल फॉर्म इसकी यहाँ पर ये है Supreme Court portal for assistance in courts efficiency. तो ये सुप्रीम कोर्ट की एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक पोर्टल है जो हाल ही में लॉन्च किया गया है, और ऑब्वियसली इसको ये आप कह सकते हैं लॉन्च करेंगे, इसको इनॉग्रेट करेंगे the Chief Justice of India. तो और यहाँ पे आप देख पाओगे CJI launches top courts AI driven research portal. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि छत्तीसगढ़ वीरनी अवार्ड्स का कौन सा एडिशन ऑर्गेनाइज किया जाएगा 14 अप्रैल 2021 को? पहला edition, second edition, third edition या फिर फोर्थ एडिशन? तो सही आंसर यहाँ पे है ऑप्शन ए, फर्स्ट एडिशन। और किसी भी चीज़ का फर्स्ट एडिशन चाहे किसी भी स्टेट में हो रहा हो, it is very important for every examination. तो याद रखिएगा इसको। दूती चंद, इनको मिलेगा पहला छत्तीसगढ़ वीरनी अवार्ड। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं which among the following bank has recently approved 484 million United dollar corridor in Tamil Nadu. सिक्किक क्या है? यह है चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। तो इसके लिए 484 मिलियन डॉलर्स किसने अप्रूव किए हैं? तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी, ये एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अप्रूव किया है ये लोन। और एशियन डेवलपमेंट बैंक के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? ये है फिलीपींस में। और जो ये सीके कॉरिडोर है ये बेसिकली एक ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी कॉरिडोर है जो प्राइमरली बनेगा चेन्नई और कन्याकुमारी के बीच में। और सीके एक्चुअली पार्ट है भारत के ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर का, जो स्ट्रेच करता है from West Bengal to Tamil Nadu. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि कितने सेलर्स ने हाल ही में इतिहास रचा है by qualifying for this year's Tokyo Olympics. कितने भारतीय सेलर्स ने इतिहास रचा है और ये क्वालिफाई कर चुके हैं इस साल के, मतलब 2021 के टोक्यो ओलंपिक्स के लिए। तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, 4 सेलर्स हैं यहाँ पर, इन्होंने ये इतिहास रचा है। यहाँ पे आप देखोगे इस पे आर्टिकल है हिस्ट्री रिटर्न। देखो जो यहाँ पे ये स्पोर्ट्स हैं, रोइंग और जो भी ये बोट रिलेटेड स्पोर्ट्स हैं जहाँ पे आपको सेलर्स चाहिए होते हैं, यहाँ पे इंडिया की पार्टिसिपेशन हमेशा काफ़ी कम थी। पहली बार 4 सेलर्स ने क्वालिफाई किया है फ्रॉम इंडिया, तो ये काफ़ी ज़रा स्पेशल बात है ये, तो इसको आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी ने हाल ही में करी है virtual summit with the prime minister of which country on April 9, 2021? Mauritius, Netherlands, Austria या फिर फिलीपींस। सही उत्तर यहाँ पे है the Netherlands. Netherlands देखिए एक ऐसा देश है जहाँ पे लार्जेस्ट इंडियन डायस्पोरा आपको मिलेगा कॉन्टिनेंटल यूरोप में। वैसे यूरोप की अगर बात करो तो यूके में सबसे ज़्यादा है, मगर सिंस आप अगर बात करो सिर्फ कॉन्टिनेंटल यूरोप की तो सबसे ज़्यादा इंडियन डायस्पोरा है इन the Netherlands. सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि रिसेंटली किस कंट्री की नेवी ने कंडक्ट की है freedom of navigation operation in the Indian Ocean region near the Lakshadweep. ये टॉपिक काफ़ी तक न्यूज़ में भी है, इस पर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ। देखो बहुत सारे टॉपिक यहाँ पे आपको मिलेंगे एमसीक्यूज में, ना सिर्फ इस सीरीज़ में, ऑल ओवर यूट्यूब कई लोग जो सीरीज़ बनाते हैं वहाँ पे आपको सेम टॉपिक्स मिलेंगे जो मैं कवर करता हूँ। तो आप अगर जो टॉपिक वाइज वीडियोस हैं वो प्रॉपरली फॉलो करेंगे तो that will help you a lot in covering current affairs for pretty much all examination. तो सही उत्तर यहाँ पे यूएसए ने आपको पता होगा बहुत ही ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्सी हो गई थी। इन्होंने इंडिया का जो EEZ है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, इसमें एंट्री करी। इंडिया ने इसका प्रोटेस्ट किया है। यूएस ने यहाँ पर यह कहा कि देखिए ये हम हर कंट्री के साथ करते हैं और ये एक बहुत ही नॉर्मल चीज़ है, तो इस पर प्रोटेस्ट करने वाली कोई बात है नहीं। तो इससे इंडिया यूएस के जो रिलेशंस हैं कुछ हद तक इंपैक्ट हुए हैं रिसेंटली। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पर आपसे पूछ रहे हैं कि वर्ल्ड होम्योपैथी डे ये सेलिब्रेट किया जाता है हर साल 10 अप्रैल को to mark the birth anniversary of dash physician doctor Christian Frederick Samuel. देखो इनको कहा जाता है the pioneer of homeopathy. इन्होंने ही काफ़ी हद तक शुरुआत करी थी होम्योपैथिक मेडिसिन की। तो आपको ये बताना है कि इनकी नेशनैलिटी क्या थी, क्योंकि इन्हीं की बर्थ एनिवर्सरी को हम सेलिब्रेट करते हैं हर साल एज वर्ल्ड होम्योपैथी डे। तो सही आंसर यहाँ पे है ऑप्शन बी, जर्मन थे ये। और यहाँ पे आप देख पाओगे इन्हीं की जो बर्थ एनिवर्सरी है इस पर हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड होम्योपैथी डे। तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि who among the following launch the first micro sensor based explosive trace detector ETD called nano sniffer. तो सही आंसर यहाँ पे है ऑप्शन सी, रमेश पोखरियाल। रमेश पोखरियाल कौन है? ये है union minister of education. Nano sniffer है, देखो 100% मेड इन इंडिया, और ये है एक एक्सप्लोसिव ट्रेस डिटेक्टर। ये डिटेक्ट कर सकता है explosives in less than 10 seconds. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में भी था ये रिसेंटली, तो इसको याद रखिएगा ना। अब बात करते हैं हम उस क्वेश्चन की जिसका आंसर मैं देने नहीं वाला। अब यहाँ पे आप पूछोगे कि इसका आंसर कब मिलेगा, हफ्ते बाद या 10 दिन बाद? नहीं, इसका आंसर आपको मिल जाएगा PDF में। PDF कहाँ पे मिलेगी? टेलीग्राम ऐप पे मिल जाएगी, या फिर नीचे मैं कोशिश करूँगा जो डिस्क्रिप्शन सेक्शन है वहाँ पे भी आपको PDF provide कर दूँ। तो सिंपली यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है कि अगर मान लो कि जो राज्यसभा और लोकसभा है ये लोग प्रॉपरली एक बिल पर सहमत नहीं हो पा रहे, एक डेडलॉक हो गया कि यहाँ पे ये बिल पास करे या ना करे, और फिर बुलानी पड़ी joint sitting of the parliament कि राज्यसभा लोकसभा दोनों को इकट्ठा बुलाया और फिर वोटिंग करी। तो यहाँ पे आपको ये बताना है कि ये जो जॉइंट सिटिंग है इसको प्रेसाइड कौन करता है, इस जॉइंट सिटिंग को प्रेसाइड कौन करेगा? Speaker of Lok Sabha, president of India, senior most member of Lok Sabha या फिर vice president of India. Pure polity का क्वेश्चन है और SSC CGL 2015 में ये सवाल आ भी चुका है। मैं एक्सपेक्ट करूंगा आप सब लोग इसका आंसर करें कमेंट सेक्शन में, सही उत्तर आपको PDF में मिल जाएगा और I am sure लोग कमेंट सेक्शन में भर देंगे सही आंसर। मैं कोई बहुत बढ़िया अगर आप आंसर करोगे, इसमें मेंशन करोगे पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे मेंशन करोगे, तो मैं कमेंट यहाँ पे पिन भी कर दूंगा आपकी और ईजिली यहाँ पे आपको आंसर मिल सकता है। मगर मैं फिर भी आपको एनकरेज करूँगा कि बिना कहीं और से आंसर देखे एक बार इसको अटेम्प्ट करना और फिर इसका आंसर चेक करना। तो इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.